सदर पुलिस द्वारा एक गोवंश तसकरी का मामला उजागर हुआ है जहां गोपनिय सूचना के आधार पर आरोपी को रंगे हाथ पकड़ा गया और आरोपी के खिलाव पशू संडुक्षन कानून के तहट मामला दच कर आगे की जाद सदर पुलिस कर रही है सदर पुलिस को पेट्रोलिंग के दौरान गोपनिय जानकारी मिली थी कि गड़ी गुदाम शेतर में मनपा स्कूल के पास एक बंद कमरे में बड़ी मात्रा में गोवंश बंद कर रखा गया है जिसके दौरान आरोपी विश्वास बोबडे उमर पचास वर्ष मजीद साबिर शेक उमर 25 वर्ष को रंगे हाथों पकड़ा गया गटनास दल पर पाया गया कि 11 गोवंश गोरे जिनकी कीमत लगबग 44,000 के पास है जिनने बड़ी ही निर्देता से बांधा गया था पूछताच के दौरान पता चला है कि आरोपी गोवंश की कतल करने वाले थे आरोपियो तो हमचे बंडी भी पत्काची प्रमुग पीयसा है कुनाल दूरट आने तन चा पत्काला महीती मिला लेकी गड़ी गोदा मेते जी करपरशन ची पढ़ी खाड़ा है त्या शाही चाहे का खोली मदे जनावर आनून गोवंश जनावर आनून डामून ठेवले लिया है कतली साथी अशा माहीती ओरून रेड की रेती थे तर आमी ते तुन एकुन अक्रा जनावरे मुक्त के लिला गोवंश जनावरे एकुन चवज तवर जैसे जरस होतों मुदे माला है यात आरोपी नामे विश्वास नारायन बोबडे वे 55 वर्षे रानार तुकाराम लांजवार चाहिए बाजुला गड़ी गोदाम आणि माजिद साबीर शेख वे 55 वर्षे रानार लश्करी भाग पूलिश ने पाच पावली अशा दोन आरोपी चे नावा समोरा ले लिया है आमी सदर गोवंश चाची सुटका करूं बरडी एथे जे गोरक्षन केंद्रा है तीथे द बाज ब नव महराष्च प्राणी सरक्षन अधिनियों में इकोने शी शात्तर आरोपी और गुणा दाखल के लिये ला है पुरिल कारवाई पीए से पुना धूरट करता है तन्चस फतर चा कत्तल खाना नहीं है पंद तीथी जनावार साठवने ताली होती ती नेमकी कत्तल आरोपी कड़े तो के शियानी तापास के लाए अंतर स्कोभूशे के लियें प्रकाई